हलो दोस्तों विलकम बैक अगर आप है वी हार बोड कक्छा साथ के स्टूडेंट तो मैं आप लोगों के लिए कक्छा साथ समाजिक विज्ञान का उरिजिनल पेपर लेकर के आ चुका हूँ जिसका एक्जामनेशन आप लोग को 29 मार्च को देना है उसी के करम में मैं आप लोगों के लिए एकदम 100% ओरिजिनल पेपर लेकर के आ चुका हूँ यहीं से आप लोग का सारा का सारा कोस्टन रहने वाला है इससे पहले भी मैंने बहुत सारा वीडियो अपलोड कर रखा है अगर आप लोगों ने वह वीडियो देख रखा होगा और आप लोग एक्जाम देने गए होंगे तो उसमें से आप लोग के एक्जामनेशन में कोस्टन रहे होंगे तो उसी तरह से आप लोग को इस एक्जामनेशन में भी सारा का सारा सावाल मिलने वाला है तो चलिए अब हम लोग चलते हैं 100% original question की ओर उससे पहले अगर आप लोग चैनल पे नए होंगे तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देंगे साथी साथ अगर आप लोग अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर देंगे और इस वीडियो को जादा से जादा से शेयर करेंगे ताकि अन्य बच्चों को भी इसके विशाम में जानकार मिले और वो भी अपना एक्जामनेशन सही ढंग से दे करके आपाएं तो चली अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और आप लोग को कोस्टन एंसर दिखाते हैं इसका जो आप लोग के एक्जामनेशन में आने वाला है तो यहाँ पर आप लोग जब एक्जामनेशन देने जाएगा तो इसी तरह का आप लोग को कोस्टन मिलेगा जिसमें आप लोग को सबसे उपर में वार्षिक मुल्यांकन 2024 लिखा हुआ मिलेगा कक्षा 7 और यहाँ पे आप लोग का विषय है समाधिक विज्ञान समय है 2 गंटा पुर्णांग कि यहाँ पे बात करेगा तो 50 यहाँ पे लिखा हुआ आप लोग को मिलने वाला है अब यहाँ पे अगर बात करिएगा कि कौन-कौन से चीज़े आप लोग को वहाँ पे भरना है तो सबसे पहले आप लोग को अपना यहाँ पे नाम भरना है यहाँ पे आप लोग को अपना रोल नमबर और यहाँ पे आप लोग को अपने स्कूल का नाम और यहां पे आप लोग को अपने परखंड का नाम भर लेना है संकूल का नाम आप लोग को यहां भर लेना है और जीला का नाम आप लोग को यहां पे भर लेना है तो यह सारा परकिरिया आप लोग को कर लेना है अब यहां पे बात आती कि कौन कौन चीज़े आप लोग को नहीं भड़ना है तो विक्षक का हस्ताक्षर हो गया मुल्यांकन करता का हस्ताक्षर हो गया और प्रप्तांग हो गया इन तीनों चीज़ों को आप लोग को नहीं चुना है इसमें आप लोग के जो वड़की करेंगे पहला कोशने की सही के सामने सही तथा गलत के सामने गलत का निशान लगा ये पहला कोशने की संचार माध्यम एक स्वस्त लोकतंत्र को आगार देने में महत्वपून भूमिका निवाता है तो अगर बात करेगा संचार के माध्यम के तो संचार माध्यम अगर देखा तो अभी वर्तमान समय में जो सबसे जादा अभी लोग पिरिये है वो है मोबाइल तो क्या है वो लोगतंत्र को आकार देने में महत्पोर्ण भोविका निभाता है तो बिल्कुल सही हो जाएगा क्योंकि मोबाइल यह हो गया या फिर जो है अन्ने चीजे जैसे टेलिफोन हो होते हैं वो सीधे सीधे सामान नहीं खरीदेते हैं बलकि उनको जो है खुदरा वैपारी से खरीदना पड़ता है तो इसलिए इसका हो जागा इसमें गलत उसके बाद आप लोग का है अकबर नामा विर्बल ने लिखा है तो बिल्कुल इसका गलत एंसर हो जाएगा क्योंक सांकेतिक मुदरा का पर्चलन मुहमद बिन तुगलक ने शुरू किया था तो इस बिल्कुल सही मुहमद बिन तुगलक के समय ही भारत में सांकेतिक मुदरा का पर्चलन शुरू हो गया था आगे हम लोग देखेंगे तो रिक दस्थानों की पूर्ति करिए पहला क्या है को आंदोलन की बात आवे तो वहाँ पे ज्यादा तर आंदोलन जितना भी आंदोलन है लगभग लगभग जो है वो रंग भेद से संबन दिते हैं इसलिए इसका आपका जो यह हो जाए गया अंसर वो होगा आपका रंग भेद यानि की पहला जो महात्मा गांधी जो दक्षिन गया गया थे वहाँ पर जो इनके द्वारा संघर्स किया गया था वह रंग भेद के खिलाब शुरू क्या गया था अगला सवाल आता है कि सिस्मोग्राफ से खाले अस्थान के तिर्वता मापते है तो आप लोग को पता ही होगा कि सिस्मोग्राफ जो होता है वो भुकम के मापने में सहायक होता है इसके द्वारा पिर्थभी के जो प्लेट होते हैं उनके गती का जो है यहाँ पर उसको मापने का काम किया जाता है जिससे की पता चल जाता है कि कितने रियक्टर स्केल में खाली अस्थान नगर के रूप में हुआ है तो भरोच अगर बात करेगा तो भरोच एक ऐसा नगर था जिसका जो है यहां पर बात करेगा तो पत्तन के रूप में हुआ है यहां पर पानी का जहाज वगरा यहां पर आकर के रुखता है तो यहां पर आप लोग का पत्तन इसम पर करता है कि हमें वह साम्ड सुनाई देगा अथवा नहीं सुनाई देगा.. क्योंकि की decival की मात्रा से हिम लोग के सुनने की शक्ती प्रभावित होती है.. अब हम लोग यहां पर मिलान करने वाले में आजाएंगे, तो यहां पर आप लोग को एक एक कर कर के, सारा कुछ मिला लेना है इसमें एक गलती हो गया था तो यहां पे यह जो काटा हुआ है इससे आप लोग को नहीं जाना है चलिए एक एक करके अब हम लोग मिलाते हैं जब बात आता है पंजाब की तो पंजाब को जो यहां पे मिलाना है वो बाबा फरीद की क्योंकि बाबा राज्य से है और बाबा फरीद की अगर बात करेगा सारा का सारा जो इतिहास है वो पंजाब से रिलेटेड है और वहीं से जुरा हुआ है अब आगे आता है दिल्ली तो दिल्ली के अगर बात करेगा तो निजामुदीन ओलिया यहाँ पे दिल्ली में जो निजामुदीन ओलि अभी भी जिक्र मिलेगा आगे हम लोग देखेंगे तो बरावनी बिहार में है और बिहार में अगर देखेगा तो बिहार में तेल सोधा कारखाना कहा है जो सबसे पुराना है तो बरावनी हो जाएगा तो यहाँ पे बरावनी जो है वो तेल सोधा कारखाना से रिलेटेड है तो इसलिए ये तेल सुधा कारखाना में इसको मिला लिया जागा अब यहाँ पर पूर्णिया की अगर बात करेगा तो पूर्णिया में जूट का उत्पादन होता है और साथ ही साथ वहाँ पर एक जूट मिल भी है तो जिस कारण से पूर्णिया का यहाँ पे जो सहे मिलान होगा वो जूट से हो जागा आगे हम लोग वरेंगे तो यहाँ पर अगला सबाल आता है कि कि नहीं चार प्रसनों का उत्तर देजे कौर नमबर में आप लोग को देखना है क्या काता है कि लद्धाक में कम वनस्पती और कम जनसंख्या क्यों है तो इसका एंसर क्या हो जाए कि लद्धाक एक ठंडारेगिस्तान है और अधिकान से किसी भी वनस्पती से रही थे तापमान अकसर चरम सीमा तक पहुच जाता है और यहां रहना आसान नहीं होता है तो इसलिए क्या होता है कि लद्धाक में वनस्पती और जनसंख्या दोनों ही कम पाया जाता है क्योंकि जब वहाँ पे भोजन की यहाँ पे उपलब देता ही नहीं रहेगा साथ ही साथ लोगों का राना वहाँ पे सुरक्षित ही नहीं रहेगा तो इसलिए वहाँ पे जनसंख्या कम पाय जाता है अगला है कि विग्यापन को बार बार परसारित क्यों क्या जाता है तो विग्यापन के अगर बात करेगा तो आप लोगों ने भी TV पे मुवाइल पे आप लोग देखे होंगे एड चलता रहता है तो उसी को विग्यापन कहा जाता है तो विग्यापन का बार-बार परसाजित करने से उस वस्तू के विशे में जानकारी देना ताकि उससे समन्दित लोगों के अच्छे भाव आये और वो समान को खरी देए अगर यहां पर आता है कि पोलोथीन बैक के क्या-क्या विकल्प हो सकते हैं तो यहां पर हम लोगों ने दो लिखा है जूट का बैक और कपड़ा का बैक क्योंकि यह दोनों को अगर आप लोग अगर मिट्टी में डाल देते हैं तो वह सर जाएगा ठीक है आगे हम लोग देखेंगे तो थोक एबम खुद्रा वैपारी में अंतर रिखें तो थोक वैपारी इसके पास समान अधिक मातरा में रहता है तथा खुद्रा वैपारी को समान बेचता है खुदरा वैपारी तो इससे गराहक सामान खरी देते हैं तो यह आप लोग का यह हो गया उसके बाद अगला यहां पर है कि पानीपत की पर्थम लराई किन के बीच और कब हुई थी तो पानीपत की पर्थम लराई के अगर बात करीगा तो बाबर और इबराहीम लोदी के बीच 21 अपरेल 1526 में लरा गया था आगे आप लोग काता है कि कि नहीं एक प्रसन का उत्तर देजे को नमबर में है कि आठमी सताब्दी के आसपा स्वे परिवर्तनों को लिखे आखा है जन जागरूपता में मीडिया की आम भूमिका है कैसे पठार किसे करते हैं पहार और पठार में अंतर लिखे तो यहाँ पर आप लोग को खार नमर का एंसर है आप लोग इस वीडियो को रोख करके आसानी से इसको लिख सकते हैं अमीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा इस वीडियो को ज्यादा से चाहिछ करिए ताकि अन्य लोगों को इसके वीशे मघनकारी मिले मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट वीडियो में धन्नवाद thanks watch